Hello everyone, welcome to TET Achievers and I am your educator Neetu Mishra. So आज का ये जो हमारा वीडियो है ये मैथ्स पेडागॉजी पे रिलेटेड है। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम स्टडी करने वाले हैं, that is taxonomy of addition and subtraction. तो अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, because here we are going to prepare for C TET 2020। जो आज का हमारा टॉपिक है मैथ्स पेडागॉजी पे, वो पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इसको लाइक ज़रूर करिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको प्रेस ज़रूर करिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके। ओके, मेरे लाइव क्लासेस को देखने के लिए आप मुझे unacademy पे फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आप मेरी लाइव क्लासेस को भी ले सकते हैं। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आज का जो हमारा टॉपिक मैथ्स पेडागॉजी पे रिलेटेड है उसको आज अच्छी तरीके से समझ के यहाँ पर जाएंगे हम। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। So today we are going to discuss maths pedagogy. इसमें हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन को पढ़ने वाले हैं। तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन किस तरीके के होते हैं, किस किस पे बेस्ड होते हैं, उसको आज हम देखते हैं। सबसे पहले मैथ्स का जो, उसको जो हमारे मॉडल्स होते हैं वो होता है एग्रीगेशन। Now what is this aggregation? Aggregation का मतलब होता है when we need to combine two or more quantities like set, objects, money, etc. to obtain single quantity, the process is called aggregation. देखिए, इसका मतलब ये होता है कि जब हमें दो या दो से ज़्यादा एक जैसी चीज़ों को जोड़ना होता है, वहाँ पर हम एग्रीगेशन का यूज़ करते हैं। कंबाइनिंग टू और मोर क्वांटिटीज़, जब हम दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को जोड़ देते हैं, वहाँ उस प्रोसेस को हम कहते हैं एग्रीगेशन। ओके, एग्रीगेशन कैसे पता चलता है? जब हमसे क्वेश्चन में पूछा जाता है how much, many, all together, what is the total. अगर इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कितना हुआ, कितने एक साथ हैं, कितना योग है, तो उस तरीके का जो क्वेश्चन होता है वो हमारा एकत्रीकरण के अंदर आता है। यहाँ पर हम दो चीज़ों को एकत्र करके एक बड़ी चीज़ को बनाते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल हम समझते हैं, if Ram has three pencils and Shyam has two pencils, Ram के पास अगर तीन पेंसिल हैं और श्याम के पास दो पेंसिल हैं, तो how many pencils are there all together? एक साथ जब हम मिलाएंगे तो कितनी पेंसिल्स होंगी? तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, three pencils plus two pencils is equals to five pencil. अब हमसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाएगा कि राम के पास तीन पेंसिल हैं, श्याम के पास दो पेंसिल हैं, How many pencils are there all together. ये आपका जो क्वेश्चन है वो किस मॉडल के अंतर्गत आता है? तो जब आप यहाँ पर देखेंगे तो आप बता पाएंगे कि ये जो हमारा मॉडल है, ये जो हमारा क्वेश्चन है, वो एग्रीगेशन मॉडल के, एकत्रीकरण मॉडल के अंदर आता है। ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल हम और लेते हैं। इसका एग्जाम्पल है कि मान लीजिए, मान लीजिए एक कार पार्किंग है, एक कार पार्किंग में तीन रेड कलर की कार है, दो वाइट कलर की कार है, ठीक है, और एक ब्लू कलर की कार है। अब हमसे क्या पूछा जा रहा है? अब हमसे पूछा जा रहा है what is the total. जो हम टोटल करने चलेंगे तो हम क्या करेंगे, रेड वाली कार, वाइट वाली कार और अपनी ब्लू वाली कार को ऐड कर देंगे, क्योंकि तीनों कार हैं। ठीक है, सेम क्वांटिटी, सिंगल क्वांटिटी हम लोग यहाँ पर ऑब्टेन करेंगे उसके बाद। तो टोटल कार कितनी हुई, टोटल कार हो गई हमारी सिक्स। ओके, तो ये होता है हमारा एग्रीगेशन, जब हम छोटी-छोटी चीज़ों को मिलाकर एक बड़ी चीज़ का निर्माण कर देते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया? I hope सबको क्लियर हो गया होगा बहुत अच्छी तरीके से। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। हमारा जो अगला टॉपिक है that is augmentation. अब ऑगमेंटेशन क्या होता है? Augmentation is a process where quantity is to be increase, जहाँ पर हम क्वांटिटी को इंक्रीज कर देते हैं by some amount and the increase value has to be obtain, और हमें एक बढ़ी हुई वैल्यू जो है वो पानी होती है। ठीक है, when one quantity is increase by some amount, इसमें किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं? इसमें क्वेश्चन आते हैं कि आपकी जो वैल्यू है वो कितनी बढ़ गई। एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। Ram had two sweets, Ram के पास दो मिठाई थी, एंड ब्रॉट टू मोर, और वो दो, उसको दो और मिल गई या वो दो और ले आया। ठीक है, यहाँ पर हम कंबाइन नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हमने क्या बोला कि राम के पास दो मिठाइयाँ थीं और वो दो और ले आया। ठीक है, how many sweets does he have now, अब उसके पास कितनी स्वीट्स हैं। ठीक है, तो हमने क्या किया, उसके पास जो स्वीट्स थी उसको एनी how हमने बढ़ा दिया ऐड करके। ठीक है, ये हमारे पास थी नहीं बट हम इसको लेके आए हैं। डिफरेंस समझिएगा, डिफरेंस समझिएगा कि एग्रीगेशन में हमारे पास चीज़ होती है, हमारे पास तीन कार थी, हमारे पास दो कार थी और हमारे पास एक कार थी। ठीक है, हमारे पास जो प्रेजेंट चीज़ है वो होती है, लेकिन ऑगमेंटेशन में क्या होता है, परिवर्धन में क्या होता है, हमारे पास चीज़ नहीं होती है, हम एक्सटर्नली उस चीज़ को ला के वैल्यू को इंक्रीज़ करते हैं। ओके ओके, अब देखिए एक डे टू डे लाइफ का एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। डे टू डे लाइफ का एक एग्जाम्पल है कि suppose I have to increase my weight, मुझे अपना वज़न बढ़ाना है, तो दो तरीके हैं। एक तो खूब सारे कपड़े मैं पहन लूँ, है ना, बहुत सारे कपड़े मैंने एक्सटर्नल मैंने कपड़े पहन लिए और अपना वज़न जो है वो एक दो किलो बढ़ा लिया, ठीक है। तो उस केस को हम क्या कहेंगे, उस केस को हम कहेंगे ऑगमेंटेशन, क्योंकि वो मेरे पास है नहीं, मैंने उसको बढ़ाया है, ठीक है, और विद इन कुछ मिनट्स में वो मेरे से जा भी सकता है वापस, ठीक है। अच्छा, दूसरा तरीका क्या है कि जो मेरा वज़न है वो मैं कुछ ज़्यादा खाना खा के बढ़ा लूँ उसको मैं, है ना, ज़्यादा खाना खा के मैं अपना वज़न को इंक्रीज़ कर लूँ, तो वो भी क्या हो गया, वो हो गया हमारा एग्रीगेशन। हम, हमारे पास खाना हमने खाया और मेरा वज़न जो है वो इंक्रीज़ हो गया। ओके, गॉट it. मुझे लगता है कि सबको ऑगमेंटेशन और एग्रीगेशन दोनों कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गए होंगे, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन किस टाइप का आता है वो एक बार देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में हमसे कह रहा है read the following word problem on addition. योग पर निम्नलिखित शब्दा शाब्दिक समस्याओं को पढ़िए। समस्या क्या है? There are fifteen oranges in one basket. एक टोकरी में पंद्रह संतरे हैं। And seventeen oranges in another basket, और दूसरी टोकरी में सत्रह संतरे हैं। सब मिलाकर कितने संतरे होंगे? बात समझ में आ गई? एक टोकरी में पंद्रह हैं, दूसरी में सत्रह हैं, दोनों चीज़ें हैं हमारे पास, तो हमारे पास टोटल मिला के कितने संतरे होंगे? ओके, अब यहाँ पर दूसरा दूसरा जो सेंटेंस हमें दे रहा है वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है the price of mobile phone which is nine thousand nine hundred and fifty is increase by three seventy five after budget, what is the new price? एक मोबाइल जिसकी की कीमत कितनी थी, नौ हज़ार नौ सौ पचास रुपये थी, बजट के बाद वो तीन सौ पचहत्तर रुपये बढ़ गई। अब नई कीमत क्या है? अब देखिए यहाँ पर दोनों एडिशन के सवाल हैं ना, दोनों हमारे किस चीज़ के सवाल हैं, एडिशन के सवाल हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, हमको क्या करना है, क्वेश्चन क्या पूछा गया है हमसे, ये आप दोनों सेंटेंस समझ गए। अब क्वेश्चन हमसे पूछा पूछा जा रहा है कि which of the following is correct, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है। ठीक है, तो देखते हैं, कथन पढ़ते हैं हम। Both represent augmentation structure of addition, दोनों ही योग में संवर्धन संरचना का को प्रदर्शित किया गया। A represent augmentation structure of addition where B represent aggregation of structure structure of addition. A योग की संवर्धन संरचना प्रदर्शित करता है और बी योग की समुच्चय संरचना को प्रदर्शित करता है।
अब थर्ड ऑप्शन क्या है कि ए रिप्रेजेंट एग्रीगेशन स्ट्रक्चर और B represent augmentation structure of addition और both represent aggregation of addition. ठीक है, ए योग की समुच्चय संरचना को प्रदर्शित करता है और बी योग की संवर्धन संरचना को प्रदर्शित करता है, या फिर दोनों ही योग की समुच्चय संरचना को प्रदर्शित करते हैं। अब एक बार हम लोग अपना क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए हमसे क्या कह रहा है, हमसे कह रहा है कि भाई जो हमारा एक टोकरी है उसमें कितने ऑरेंजेस हैं, 15 ऑरेंजेस हैं और दूसरी में 17 ऑरेंजेस हैं। दोनों चीज़ें हमारे पास हैं। इसका मतलब दोनों चीज़ें हमारे पास हैं और हम उसको ऐड कर रहे हैं, इसका मतलब हम यहाँ पर एग्रीगेशन को का, का मॉडल यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, ये हमारा कौन सा मॉडल हो गया, एग्रीगेशन का। चलिए अभी दूसरी चीज़ देखते हैं। अभी दूसरा हमसे ये क्या कह रहा है, सेकंड हमसे कह रहा है कि the price of mobile phone जो पहले 9,950 था वो इंक्रीज़ हो गया कितने से बच्चे, 375 रुपये से बढ़ गया। ठीक है, अब ये हमारा प्राइस बढ़ गया ड्यू टू एक्सटर्नल चीज़ के वजह से, है ना, किसी बाहरी चीज़ की वजह से हमारा ये जो प्राइस है ये इंक्रीज़ हो गया। तो ये हमारा कौन सा स्ट्रक्चर आ गया, ये हमारा आ गया ऑगमेंटेशन। ठीक है, ये हमारा कौन सा स्ट्रक्चर आ गया, ऑगमेंटेशन। मतलब कि पहले वाला जो हमारा सेंटेंस है वो हमारा एग्रीगेशन या कि समुच्चय को प्रदर्शित करता है और जो दूसरा वाला है वो हमारा ऑगमेंटेशन यानी कि संवर्धन को प्रदर्शित करता है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर थ्री होगा बच्चे वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। I hope आपको सबको क्लियर हो गया होगा कि ऑगमेंटेशन और एग्रीगेशन क्या होता है। ठीक है, ऑगमेंटेशन और एग्रीगेशन आप सभी को समझ में आ गया होगा। चलिए अभी हम, हाँ जी, अभी हम आज के इस वीडियो को यहीं रोकते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि कौन-कौन सी बेसिक जो हमारी टेक्सोनॉमीज होती हैं एडिशन की, वो उसको हम पढ़ेंगे। मोस्ट प्रोबेबली अगला जो वीडियो है वो आपका कल मॉर्निंग में, कल दोपहर तक मैं यहाँ पर आपको प्रोवाइड करा दूँगी। ठीक है, तो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर करिए। ओके, तब तक के लिए take care, keep learning and stay happy. Okay, bye bye.